नमस्कार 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 दोस्तों, आज के दिन में गुकेश के ऊपर दूसरा वीडियो लेकर के आया हूं। कारण यह है कि गुकेश ने एक और जीत दर्ज कर ली है और टर्किश लीग में उन्होंने अपनी लगातार तीसरी जीत हासिल करते हुए हैट्रिक लगा दी है। आज उन्होंने टर्की के सनल वहाब को हराया। सनल वहाब 24 वर्षीय टर्की के युवा खिलाड़ी हैं और क्या ही मैं कहूं, इस गेम को देखोगे आप तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें समझ में आएंगी। एक, गुकेश का जो खेल के प्रति समझ है, जो उनका स्टाइल है, वो बहुत ही यूनिक है और उसकी वजह से कई बार मतलब 2570 मतलब 2600 के आसपास का grand master भी इतना कंफ्यूज हो सकता है बोर्ड के ऊपर, वो आपको इस मैच में नजर आएगा। और वाकई ये खिलाड़ी गुकेश गजब के फॉर्म में है अभी और बस यूं ही जो है मेरे ख्याल से ये जो उनका खेलना है ये रुकने वाला नहीं है बॉस। ये लड़का रुकने के लिए आया है, लड़का बस लाइमलाइट के लिए नहीं है कि थोड़ी देर के लिए चमक रहा है और फिर पता नहीं कहाँ होगा। ये लड़का बहुत लंबे समय के लिए रुकने आया है टॉप लेवल पर। देखते हैं मुकाबला। गुकेश वाइट थे आज, D4 से शुरुआत हुई। वैसे गुकेश को वाइट क्या ब्लैक क्या फर्क ही क्या पड़ता है। C4, E6, knight C3, knight F6, knight F3 और यहाँ पर बिशप B4 line जो जैसे जो भी खेल रहे हैं हम यहाँ पर देख रहे हैं queen's gambit decline Ragozin defence में गुकेश का फेवरेट मूव है क्वीन A4। इसी लाइन में उन्होंने जो है कुछ दिन पहले ही अभी हमने देखा था सर्गेसियन गैब्रियल को हराया था, जो कि टॉप प्लेयर हैं आर्मेनिया के। क्वीन A4 check यहाँ पे आया। अब क्या था problem, knight C6, okay, E3, यही लाइन हुई थी गुकेश की उस मैच में भी। कासल, बिशप D2 यहाँ पे गुकेश ने खेला। और अब जो हमने देखा है जो सबसे ज्यादा खेला जाता है वो D into C4 जो कि सर्गेसियन गैब्रियल ने खेला था। यहाँ पर सनल वहाब ने चेंज किया, रुक E8 खेला पहले, ठीक है। गुकेश ने सवाल पूछा ऊंट से कि आप यहाँ रहेंगे, मारेंगे, जाएंगे, क्या करेंगे? तो सामने वाला बिशप F8 चला गया। अभी आप देखिए ऑलरेडी बिशप दो बार मूव हो चुका है, ठीक है। गुकेश ने खेला H3 यहाँ पे, नाइट G4 वगैरह की सारी पॉसिबिलिटीज को ख़त्म किया और यहाँ पर अपोनेंट खेलता है H6। Now rook D1 यहाँ पर गुकेश लेके आए और अगर सेंटर पर कुछ भी एक्सचेंजेस होते हैं या तो ये जो हाथी है ये काफ़ी काम आने वाला है। और इसका एक और कारण है इस हाथी को यहाँ पे लाने का गुकेश को, वो आपको आने वाली चाल में समझ में आएगा। अपोनेंट ने किया A6, तो यहाँ पर गुकेश खेलते हैं बिशप C1 जो कि एक नॉवेल्टी है। इससे पहले क्वीन C2 खेला गया था। तो एक्चुअली ये जो रुक D1 आया इसका गुकेश ने इंप्रूवमेंट ये किया कि बिशप को भी पीछे खींच लिया। अब आप बोलोगे बिशप को पीछे खींच लिया, इसका क्या मतलब है? बड़ी बात यह है कि अब हाथी यहाँ पे नहीं है, तो हाथी बंद नहीं है, हाथी ऑलरेडी सेंट्रलाइज हो चुका है। तो ऐसे में अगर बिशप C1 पर बैठा है तो वो खराब नहीं है, वो दूसरे पीसेस को अभी रोक नहीं रहा है, जब टाइम आएगा तो बाहर निकलेगा। और ऊंट के बारे में हम सभी जानते हैं कि ऊंट अंदर बैठा हो लेकिन अगर उसका रास्ता खुला होगा तो कभी भी एक चाल में ऊंट जो है वो गेम में आ जाएगा।
ओके, सो रुक B8 खेला यहाँ पर अपोनेंट ने। सो now यहाँ पर गुकेश ने खेला queen C2, now bishop D6। तो ऑलरेडी मैच एकदम नई पोजीशन में पहुंच गया था। और ये जो बिशप D6 move थी, अच्छा सनल वहाब के साथ पूरे गेम में आपको एक समस्या ये नजर आएगी कि सनल वहाब को यही समझ में नहीं आ रहा था कि किस पीस को कहाँ रखना है, और वो एक ही पीस को बार बार खेल रहे थे, जबकि उनके कुछ मोहरे जैसे खासतौर पे बिशप जो है पूरे गेम में जो है एक प्रकार से एब्सेंट रहा, सबसे लास्ट लास्ट में आया। ओके, सो now यहाँ पर गुकेश को उन्होंने एक मौका दिया C5, वापस बिशप जाते हैं, मतलब चार बार ऊँट चल गया यहाँ पर, 4 12 13 चाल में चार बार ऊँट चल जाए तो एक प्रकार से आप देखिए कि कितना ज़्यादा परसेंटेज है। ओके, गुकेश ने B4 भी करके क्वीन साइड से स्पेस ले लिया। अब एक्चुअली में ये जो B4 था ये सामने वाले को उकसाना था कि भाई मैं तो यहाँ से स्पेस ले रहा हूँ, आपको कहीं ना कहीं से तो बोर्ड खोलना पड़ेगा। और इसी के साथ जो है यहाँ पर सनल वहाब का गेम उन्होंने खोलने की कोशिश की और उसके बाद उनकी मुश्किलें बढ़ती चली गई। E5, D into E5, knight E5, knight E5 exchange किया, रुक E5 and now यहाँ पर गुकेश खेलते हैं बिशप D3। Okay, और ये पर्टिकुलर मूवमेंट में अब अभी भी समस्या ये है कि इस ऊंट को कहाँ से निकाला जाए और उसको निकालना चाहिए था इस किसी ना किसी पोजीशन पे। जैसे कि हम देखें जब उन्होंने BD6 खेला था, BD7 खेला जा सकता था वहां पे, बट एनीवे तो C6 यहाँ पर कर दिया गुकेश ने। जैसे उन्होंने B6 किया तो C6 बढ़ दिया। अब C6 से क्या हो गया कि ये जो B7 और D7 का स्क्वायर था वो भी इस बिशप से हाथ से चला गया। इधर और इधर आप आ नहीं सकते, और आप इधर आओगे तो ये हाथी का क्या होगा। तो यहाँ पर उन्होंने रुक E6 खेल के, अब जैसे यहीं पे देखिए पहले रुक E5 आए, अब रुक E6 गए। तो सनल वहाब के साथ प्रॉब्लम ये जा रही थी कि इस पर्टिकुलर पोजीशन में गुकेश ने उनको ऐसा फंसाया था कि उनको समझ ही नहीं आ रहा था कि किस मोहरे को कहां पर रखना है। रुक E6, night E2 आया गुकेश। अच्छा, एक चीज जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जब सामने वाला अपने पीसेस को बार बार खेल रहा है तो उसको क्या फायदा हो रहा है। जबकि गुकेश के आप मोहरों को देखोगे, जब गुकेश मैनवरिंग करते हैं या पीसेस की जगह बदलते हैं तो वो टेम्पो के साथ बोर्ड पर वापस आते हैं, जैसे और अच्छे स्क्वायर्स पर आते हैं, जैसे कि यहाँ पर क्वीन E8। Now Gukesh अपने घोड़े को D4 पे लेके आए दो बार मूव करके विद the tempo. Tempo मतलब कि सामने वाले को फोर्स मूव चलना है। और अपोनेंट का हाथी कहाँ पे जाता है? अपोनेंट का हाथी जाता है D6 के स्क्वायर पे। अगर कोई भी शतरंज का जानकार होगा और अगर आप उससे बड़ा जानकार होगा और उससे डिस्कशन करोगे तो आप खुद ही देखोगे कि ये हाथी गेम में है नहीं, ये ऊँट अभी तक गेम में आया नहीं, ये ऊँट चार बार चल के वापस अपने स्टार्टिंग पोजीशन पे पहुंच गया है। कोई प्लान कहीं भी दूर दूर तक काले के पास है ही नहीं। ओके, अब गुकेश यहां पर करते हैं कासल, नाइट E4। पहला एक ऐसा मोहरा जो थोड़ा ऊपर की तरफ कूदा यहाँ पर। तो यहाँ पर गुकेश खेलते हैं सबसे पहले बिशप B2। अब इस बिशप को इस डायगोनल पर उन्होंने लाके ऑलरेडी जो है प्रेशर ऑलरेडी बिल्ड कर दिया था। और अब यहाँ पर सनल वहाब खेलते हैं H5। तो मैं जैसे बोलूँ पूरे गेम में सनल की तरफ से कोई प्लान ऐसा नजर नहीं आ रहा। और उसके बाद गुकेश का जो फिनिशिंग है वो जब कमाल है। सबसे पहले तो रुक C1 खेला उन्होंने, C6 पे एक सपोर्ट जो है प्रॉपर और बढ़ा दिया, B5 किया यहाँ पर सनल ने। सो now अब टिपिकली गुकेश मूव जिसको मैं बोल रहा हूँ F3, मतलब किंग साइड रिस्क लेते हैं, गड्ढे बनाते हैं और अपोनेंट कुछ कर ही नहीं पाता क्योंकि बहुत अच्छे से कैलकुलेट होता है सब कुछ।
नाइट g3, तो यहाँ पर खेला रुक Fe1 और नाउ यहाँ पर वो खेलते हैं क्वीन d8। अब वंस अगेन ये क्वीन d8 जो था, पता नहीं इसका क्या प्लानिंग था कि यहाँ आना था कि यहाँ आना था, बट यहाँ पर शायद h4 हो सकता था, बट स्टिल ये पोजीशन वीक रहेगी। और आप देखोगे गुकेश किस तरह से उनको घुमाएंगे। अभी नाइट g3, रुक Fe1, हटा लिया उन्होंने knight, queen d8। So now यहाँ पर आते हैं क्वीन f2। अब प्रॉब्लम ये है कि चाहे आप क्वीन h4 आओ चाहे तो भी f4 आएगा, क्वीन g5 आओ तो भी f4 आएगा, और उसके बाद एक बार नाइट f3 इधर आया तो ये जो है ये घोड़ा बचेगा ही नहीं फिर तो, मतलब बहुत ही प्रॉब्लम जो है वो होने वाली है। तो उन्होंने यहाँ पे पहले ही h4 किया। सो now अब गुकेश ने सेंटर को टाइमली ओपन किया, मतलब अपने दोनों ऊँट को उन्होंने ताकत जो है यहाँ पर दे दी। Fe4 के बाद अब आप देखोगे कि जब भी ये पॉन मूव करेगा, ये बिशप तो ऑलरेडी पावर में आ जाएगा और ये बिशप के पास पावर ऑलरेडी है। तो ओवरऑल आप देखो कि ब्लैक के बिशप उतना अच्छा कुछ कर नहीं रहे क्योंकि सपोर्ट नहीं है, ना ये भी पीस ना ये पीस, और ये दोनों पीस भी भटके हुए हैं सारे के सारे पीस। और ये घोड़ा भी g3 पे आया है टहलने के लिए, बट कुछ मिलना उसको भी नहीं। उन्होंने रुक h6 खेला, वही देखिए बार बार एक ही पीस रिपीट हो रहा है सामने वाले की तरफ से। गुकेश ने खेला रुक c d1 और d5 पे सपोर्ट लगा दिया। क्वीन e8 यहाँ पर आया opponent. So now queen f4, अभी c7 पे अटैक किया और क्वीन भी देखो आपने कितनी बार वो जो है d8 e8 यहीं पे मूव कर रहा है। सो उन्होंने खेला queen e7 now. So bishop c1 change किया डायरेक्शन क्योंकि वहां पे ज़्यादा काम नहीं था तो इधर आ गए। रुक h5 आया यहाँ पर सनल वहाब। सो now e5, और ना सिर्फ e5 हुआ, इस बिशप को खोला, बल्कि बहुत सारी प्लानिंग थी। आप मोहरों को देखिए यार, कितने कमाल के मोहरे इनके सारे के सारे। e6 भी कभी ना कभी आ रहा था। कि बिशप e6 खेला यहाँ पर सनल वहाब ने। फाइनली खेल की 32वीं चाल में उनका ऊंट निकला। सो क्वीन f3 खेल के इमीडिएटली पहले d5 का स्क्वायर पकड़ा और डबल अटैक, एक डबल अटैक जैसा जो है साथी के ऊपर लगा दिया। और प्रॉब्लम यह है कि जैसे इस घोड़े पे अटैक होगा तो फिर ये हाथी मुश्किल में आ सकता है। तो उन्होंने g6 किया जो और वीकनेस थी पोजीशन में। Now bishop c2, bishop c4 यहाँ पर आए। सो now जबरदस्त चाल गुकेश की, e6 आया बोर्ड के ऊपर और सब कुछ तहस नहस हो गया। मार नहीं सकते यहाँ पर, मारने के बाद आप देखिए कि रुक अंदर आ रहा है, बहुत पोजीशन खराब हो चुकी थी। ये जो c6 का पॉन था उसने जो d7 का स्क्वायर दिया हुआ था उसकी वजह से बहुत सारी थ्रेड जो है वैसे ही क्रिएट हो रही थी। तो यहाँ पर उन्होंने बिशप g7 खेला तो ef7, queen f7, queen g4 और अभी नाइट हटेगा। उन्होंने रुक f8 खेला और नाइट f3 से सब कुछ रोक दिया और रुक d7 का थ्रेड शुरू हो गया। तो यहाँ पर उन्होंने नाइट e2 check दिया। सो एक बार किंग h2 h2 गए। यहाँ पे रुक इंटू e2 भी मार सकते थे, b2 रुक g6, ये एक और वेरिएशन हो सकता है, थोड़ा टिपिकल है, बट गुकेश ने चुपचाप खेला, शांति से, करना ही क्या है, क्यों देना। अपोनेंट ने खेला queen e7, now bishop into g6, मतलब सब कुछ हैंगिंग है, रुक हैंगिंग है, उन्होंने खेला बिशप e5 check, king h1 जैसी गुकेश ने रखा। यहाँ पे रिजाइन कर दिया सनल वहाब ने, क्योंकि समझना बड़ा मुश्किल है कि यहाँ पे किया क्या जाए। और अभी देखो आपकी ये हाथी मर रहा है, यहाँ पे रुक d7 पे आ रहा है, कभी भी इसको मारा जा सकता है, डिस्कवर चेक आ रही है ऊँट के हटने से। बहुत ज़्यादा स्थिति जो है वो ख़राब हो चुकी थी और सनल वहाब ने यहाँ पे रिजाइन कर दिया। तो ये मैच देख के ऐसा लगता है कि गुकेश किस तरह से अपने एक अपोनेंट को नचा सकते हैं, वो इस मैच में पूरी तरह से नजर आ रहा है। और ऐसा लग रहा है कि वो अपोनेंट को इस स्थिति में डालने में सक्षम है जहां पर अपोनेंट के लिए जो है उससे बाहर आ पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो गुकेश की लाइव रेटिंग मैंने यहाँ पे लिखी है अपने ऊपर 273.35.9 हो गई है और वर्ल्ड नंबर 18 पे पहुंच गए, विश्व के 18वें नंबर के खिलाड़ी बन गए हैं। और आज वोंग how को पीछे छोड़ दिया है उन्होंने। तो मुझे लग रहा है कि एक कमाल का दिन, कमाल का समय चल रहा है गुकेश के लिए और बस इस ये जो है यूं ही चलता रहे। अपनी शुभकामनाएं जरूर लिखें नीचे गुकेश के लिए संदेश में। अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद दोस्तों।